जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग झारखंड jfwce परीक्षा 2024 यानी कि Jharkhand field worker competitive exam 2024 का जो आपका एग्जाम कंडक्ट होने वाला है, यदि आप इस फॉर्म को फिलअप किए हैं तो आज के ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फुल रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम लोग पेपर थ्री की तैयारी करने वाले हैं, जिसमें से देखेंगे झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान। ठीक है, झारखंड राज्य से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, इस टॉपिक से देखा जाए तो आपका पचास क्वेश्चन इस एग्जाम में रहने वाला है। तो यह टॉपिक आपके एग्जाम से लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों पेपर टू और पेपर थ्री पर दोस्तों आपका जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा ये पेपर टू और पेपर थ्री के आधार पर बनेगा। ठीक है, तो ये टॉपिक आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से जितने भी क्वेश्चन बनेंगे सारे क्वेश्चन को यहाँ पे कवर कराया गया है। तो आपसे मेरा एक ही रिक्वेस्ट रहेगा कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा। आप चैनल को सब्सक्राइब करें ना करें, वीडियो को लाइक करें या ना करें, लेकिन दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देख करके जाइएगा। और आपको बताना है कि टॉप पच्चीस क्वेश्चन में से कितने ऐसे क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सही सही कर पा रहे। अपना स्कोर हर एक स्टूडेंट ईमानदारी पूर्वक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखेगा। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है कि किस वर्ष झारखंड को बिहार से अलग राज्य बनाया गया। दोस्तों झारखंड की बात करें तो बिहार से अलग करके झारखंड राज्य की स्थापना किया गया, तो ये कौन सा ईस्वी में हुआ था? तो बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है। तो पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को दोस्तों झारखंड राज्य का गठन हुआ, जो कि बिहार राज्य से अलग करके बनाया गया। ठीक है, तो ये आप सभी को पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन टू में आपसे क्या पूछा गया है कि झारखंड की राजधानी क्या है? दोस्तों बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है कि झारखंड की राजधानी कहाँ है, तो रांची जो है, जो कि झारखंड की राजधानी है। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि झारखंड की जो उप राजधानी है ये कहाँ पर है, तो दुमका। जी हाँ दोस्तों, दुमका जो है ये झारखंड की उप राजधानी है, तो ये आपको याद रखना, ठीक है, कि झारखंड की उप राजधानी कहाँ पर है, तो दुमका। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि कौन सी नदी राजधानी रांची से बहती। दोस्तों इनमें से कौन सी नदी है जो कि झारखंड की राजधानी रांची से होकर के बहती है? गंगा नदी, यमुना नदी, स्वर्ण रेखा नदी या फिर दामोदर नदी। तो देखिए जो रांची से होकर के बहती है दोस्तों, ये बहती दामोदर नदी, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे घर राइट आंसर हो जाएगा दामोदर नदी। ठीक है, दामोदर नदी की बात करें दोस्तों तो हजारीबाग का पठार और रांची का पठार, जी हाँ दोस्तों हजारीबाग का पठार और रांची का पठार को जो अलग करती है, ये कौन सी नदी अलग करती है, तो दामोदर नदी। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार कि झारखंड और झारखंड में जो हजारीबाग का पठार और रांची का पठार जो है वो इसको कौन सी नदी अलग करती है, तो दामोदर नदी, ये आपको याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है कि झारखंड का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान बंगाल बाघों की आबादी के लिए जाना जाता है? तो दोस्तों झारखंड का ऐसा कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जो कि बंगाल बाघों की आबादी के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस और काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है? तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी, बेतला राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, बेतला राष्ट्रीय उद्यान जो कि बंगाल बाघों की आबादी के लिए प्रसिद्ध है।
अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है कि कौन सा खनिज झारखंड में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है जिसके कारण इसे भारत की कोयला राजधानी कहा जाता है। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सा खनिज जो है जो कि झारखंड राज्य में पाया जाता है जिसके कारण भारत की कोयला राजधानी कहा जाता है, ठीक है, झारखंड को। तो देखिए झारखंड की बात करें तो झारखंड में सबसे अधिक जो पाया जाता है ये कोयला पाया जाता है, जिसे इसलिए इसे दोस्तों क्या कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है भारत का कहा जाता है भारत की कोयला राजधानी, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे घर राइट आंसर हो जाएगा। कोयला की बात करें मेरे दोस्त तो कोयला का जो सबसे अधिक उत्पादन होता है, सबसे ज़्यादा जो पाया जाता है ये झारखंड में, पूरा भारत में देखा जाए तो सबसे अधिक कोयला जो है ये झारखंड में पाया जाता है। उसके बाद कहाँ पर पाया जाता है, तो उसके बाद छत्तीस छत्तीसगढ़ और लास्ट में दोस्तों थर्ड स्थान पर आता है वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि झारखंड में कुल कितने जिलों की संख्या। दोस्तों वर्तमान समय में बात करें तो झारखंड में टोटल 24 जिले हैं और जब झारखंड राज्य का गठन हुआ था उस समय झारखंड में कुल कितने जिले थे, तो उस समय 28 जिले थे, ठीक है, सॉरी 18 जिले थे। और दोस्तों 18 जिले के बाद छह नए नए जिले को बनाया गया। इसका आंसर आप सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखना है कि 18 जिले के बाद छह कौन कौन से नए जिलों को बनाया गया, ठीक है, कौन कौन से जिला का गठन किया गया। इसका आंसर मैं देखना चाहता हूँ कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि इस क्वेश्चन का सही आंसर लिख पाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा पारंपरिक नृत्य रूप झारखंड से जुड़ा है और विभिन्न त्योहारों के दौरान किया जाता है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे ग, संथाली, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि झारखंड का कौन सा शहर अपने प्रमुख इस्पात उत्पादन के कारण स्टील सिटी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों ये तो स्टील सिटी के नाम से किसे जाना जाता है, इनमें से कौन से शहर को, तो जमशेदपुर को जो है वो स्टील सिटी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ख राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा झारखंड में स्थित एक प्रसिद्ध झरना है। दोस्तों बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा झरना है जो कि झारखंड में एक फेमस और प्रसिद्ध झरना है। तो देखिए जो हुंडरू जलप्रपात है जो कि रांची में स्थित है, ठीक है। हुंडरू जलप्रपात जो कि झारखंड की सबसे ऊंची जलप्रपात है और ये काफी ज्यादा प्रसिद्ध है, काफी ज्यादा फेमस है, ठीक है। और यदि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि जो हुंडरू जलप्रपात है ये कितना ऊपर इससे पानी गिरता है, कितनी ऊंचाई से पानी गिरता है हुंडरू जलप्रपात में, तो देखिए जो हुंडरू जलप्रपात है यहाँ पर 243 फीट, जी हाँ दोस्तों 243 फीट की ऊंचाई से पानी नीचे गिरता है, ठीक है। ऑप्शन सॉरी ऑप्शन नहीं, 243 फीट या फिर चौहत्तर मीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि झारखंड की सीमा दक्षिण में किस भारतीय राज्य से लगती है। तो देखिए दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि झारखंड के ईस्ट में क्या है, वेस्ट में क्या है, नॉर्थ में क्या है, साउथ में क्या है, ठीक है। तो देखिए यदि झारखंड राज्य की दक्षिण की बात करें तो दक्षिण में कौन सा राज्य से अपनी सीमा स्पर्श करती है झारखंड, तो उड़ीसा राज्य, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। यदि पूरब में पूछा जाए कि झारखंड का पूरब में कौन सा राज्य स्थित है, तो देखिए पूरब में जो है ये पश्चिम बंगाल है, ठीक है, वेस्ट बंगाल जो कि पूरब में स्थित है, ठीक है। वही पश्चिम में बात करें तो पश्चिम में कौन कौन से राज्य हैं? तो पश्चिम में उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़। वहीं उत्तर में बात करें तो उत्तर में हो जाएगा बिहार और दक्षिण में हो जाएगा उड़ीसा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा आदिवासी समुदाय झारखंड में सबसे बड़े स्वदेशी समूहों में से एक है? तो देखिए इनमें से कौन सा आदिवासी समुदाय है जो कि झारखंड की सबसे बड़ी स्वदेशी समूहों में से एक है? तो ये है मुंडा समुदाय, ठीक है। ऑप्शन नंबर ख राइट आंसर हो जाएगा मुंडा समुदाय। दोस्तों यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं ये सभी क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और आपको बताना कि आप कितने ऐसे क्वेश्चन जिसका आंसर आप सही सही कर पा रहे हैं, ठीक है। अगला अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि झारखंड का कौन सा शहर अपनी कोयला खदानों के लिए प्रसिद्ध है और इसे अक्सर भारत की कोयला राजधानी कहा जाता है? तो देखिए जो झारखंड की बात करें तो ये कौन सा शहर फेमस और प्रसिद्ध है? तो धनबाद को जो है दोस्तों ये कोयला नगरी के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो कोयला का उत्पादन यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा मात्रा में होता है, तो धनबाद राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पारसनाथ पहाड़ी झारखंड का सबसे ऊंचा पर्वत है। जी हाँ दोस्तों, पारसनाथ पहाड़ी जो कि झारखंड का सबसे ऊंचा पर्वत है, किस समुदाय के लिए धार्मिक महत्व रखता है? दोस्तों देखिए जो कौन सा समुदाय के लिए यहाँ पे धार्मिक महत्व रखा जाता है तो जैन धर्म, ठीक है। ऑप्शन नंबर ग राइट आंसर हो जाएगा। पारसनाथ पहाड़ी की बात करें कि जो पारसनाथ पहाड़ी है ये कौन सा जिला में है? तो झारखंड के गिरिडीह, ठीक है। आपको याद रखना है कि झारखंड के गिरिडीह में ये पारसनाथ स्थित है, ठीक है। और पारसनाथ की टोटल ऊंचाई की बात करें तो ये इसकी ऊंचाई कितनी है पारसनाथ की ऊंचाई? तो 1350 मीटर। जी हाँ दोस्तों, 1350 मीटर पारसनाथ की ऊंचाई है। ये भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि पारसनाथ की ऊंचाई कितनी है, तो 1350 मीटर आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन 14 में है कि झारखंड को राज्य का दर्जा किस वर्ष प्राप्त हुआ? दोस्तों आप सभी को मैंने बताया कि बिहार राज्य से अलग करके झारखंड राज्य की स्थापना किया गया और कब किया गया तो 15 नवंबर 2000 ईस्वी को, ठीक है। ऑप्शन नंबर घ राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी नदी झारखंड की जीवन रेखा के रूप में जानी जाती है? दोस्तों इनमें से कौन सी नदी है जो कि झारखंड की जीवन रेखा के रूप में जानी जाती है और सिंचाई और जल विद्युत के लिए प्रसिद्ध है? सॉरी, सिंचाई और जल विद्युत के लिए महत्वपूर्ण है। तो देखिए 15 का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा दामोदर नदी, ठीक है। ऑप्शन नंबर ख राइट आंसर हो जाएगा। दामोदर नदी की बात करें कि इस नदी की टोटल लंबाई कितनी है तो पाँच सौ बानवे किलोमीटर। जी हाँ दोस्तों, पाँच सौ बानवे किलोमीटर दामोदर नदी की लंबी लंबाई है, ठीक है। और पश्चिम बंगाल का शोक जो है ये दामोदर नदी को ही कहा जाता है। तो कई बार एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि पश्चिम बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है, तो दामोदर नदी को, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि भारत के सबसे पुराने और सबसे बड़े इस्पात संयंत्रों में से एक टाटा स्टील प्लांट झारखंड के किस शहर में स्थित है? तो देखिए दोस्तों, जो टाटा स्टील प्लांट है ये झारखंड के जमशेदपुर में स्थित है। और टाटा का जो स्थापना हुआ था ये कब हुआ था? तो 15 अगस्त 1907 में। जी हाँ दोस्तों, 15 अगस्त 1907 ईस्वी में जमशेद जी टाटा के द्वारा ये जो टिस्को है इसकी स्थापना किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 17 नंबर में क्या पूछा गया है कि झारखंड का कौन सा प्रसिद्ध आदिवासी त्योहार वसंत ऋतु के स्वागत के लिए मनाया जाता है और इसमें पारंपरिक नृत्य और गीत शामिल होते हैं? तो देखिए क्वेश्चन नंबर 17 का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे ख हो जाएगा, ठीक है, टूसू परब, ठीक है, टूसू परब राइट आंसर हो जाएगा। टूसू परब को और भी कई नामों से जाना जाता है, जैसे इसे मकर परब भी कहा जाता है, ठीक है। तो मकर परब यदि ऑप्शन में रहेगा तो मकर परब भी आपको मारना है। और टूसू परब को जो है ये पोष परब भी कहा जाता है, ठीक है। तो टूसू परब को तीन नाम से जाना जाता है, टूसू परब, मकर परब और पोष परब, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि झारखंड का कौन सा जिला अपने वन्य जीवन अभ्यारण्य के लिए जाना जाता है और भारतीय हाथी का घर है? तो देखिए जो झारखंड का इनमें से कौन सा जिला जो कि वन्य अभ्यारण्य के लिए जाना जाता है, तो ये जाना जाता है पलामू, ठीक है। ऑप्शन नंबर घर राइट आंसर हो जाएगा पलामू। अगला क्वेश्चन है कि झारखंड का कौन सा शहर अभ्रक के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है और भारत की अभ्रक राजधानी के रूप में जाना जाता है? दोस्तों कई बार ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत का कौन सा, सॉरी, ये जो झारखंड में सबसे अधिक अभ्रक का उत्पादन कहाँ पर होता है, तो सबसे अधिक अभ्रक और यदि पूछा जाए तो कहाँ पर होता है मेरे दोस्त, तो ये होता है कोडरमा में, ठीक है। ऑप्शन नंबर ग राइट आंसर हो जाएगा। और यदि ये भी क्वेश्चन में पूछा जाए कि भारत की अभ्रक राजधानी किसे कहा जाता है, तो कोडरमा को ही कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि बिरसा मुंडा हवाई अड्डा झारखंड के किस शहर में कार्य करता है? दोस्तों जो बिरसा मुंडा हवाई अड्डा है ये झारखंड के किस शहर में स्थित है, तो ये है दोस्तों रांची में, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि झारखंड का राज्य राज्य पशु क्या है? दोस्तों जो झारखंड राज्य है इसका राज्य राज्य पशु क्या है, तो हाथी यहाँ का राज्य पशु, ठीक है। ऑप्शन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि झारखंड का कौन सा जिला अपने गर्म पानी के झरनों के लिए जाना जाता है और एक लोकप्रिय तीर्थ स्थल भी है, ठीक है। तो देखिए झारखंड का ऐसा कौन सा जिला जो कि गर्म पानी के झरनों के लिए जाना जाता है, तो ये है देवघर, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे का राइट आंसर हो जाएगा देवघर, ठीक है। और तीर्थ तीर्थ स्थल के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फेमस और काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है देवघर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि किस प्रसिद्ध नेता और आदिवासी स्वतंत्रता सेनानी का जन्म झारखंड के उलीहातू गांव में हुआ था? तो दोस्तों ये क्वेश्चन आप सभी को पता होना चाहिए कि बिरसा मुंडा का जो जन्म है ये झारखंड में हुआ था, झारखंड के उल्हा झारखंड के कहाँ पर? तो उली हातू गांव में, ठीक है। और यदि बात करें कि जो बिरसा मुंडा है इनका जन्म कब हुआ था, तो ये भी कोई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो 15 नवंबर, जी हाँ दोस्तों 15 नवंबर उन 1875 में ये जो बिरसा मुंडा है इनका जन्म हुआ था। और बिरसा मुंडा की मृत्यु की बात करें तो इनका जो मृत्यु हुआ था ये कब हुआ था, तो 9 जून, जी हाँ दोस्तों 9 जून 1900 ईस्वी में, ठीक है, 9 जून 1900 ईस्वी में हैजा बीमारी के कारण बिरसा मुंडा की मृत्यु हुई थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि रांची में शहीद स्मारक किसकी स्मृति को समर्पित है? तो देखिए ये जो रांची में शहीद स्मारक है ये किसकी स्मृति के लिए समर्पित है, तो ये है भगवान बिरसा मुंडा, ठीक है। ऑप्शन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा भगवान बिरसा मुंडा। अगला क्वेश्चन जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन मेरे दोस्त, कि कौन सा प्रसिद्ध शैक्षणिक कौन सा प्रसिद्ध शैक्षणिक संस्थान जो विज्ञान और प्रौद्योगिकी की प्रौद्योगिकी में अपना योगदान के लिए जाना जाता है, जो कि झारखंड के धनबाद में स्थित है? तो ये है मेरे दोस्त ऑप्शन नंबर का भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी धनबाद, ठीक है, आईआईटी धनबाद जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस और काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से हम लोगों ने झारखंड राज्य से संबंधित टॉप 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस कर लिए, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फुल रहने वाले। और आप 25 क्वेश्चन में से कितने ऐसे क्वेश्चन थे जिसका आंसर आप सही सही कर पाए, अपना स्कोर ईमानदारी पूर्वक हर, हर एक स्टूडेंट के मन कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखेगा। और यदि आप इस तरह और भी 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 आई क्वेश्चन जानना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों इस चैनल के माध्यम से मैं सिर्फ उन्हीं सभी क्वेश्चन को कवर कराऊंगा जो कि आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, जो कि आपके एग्जाम्स के लेवल के हैं, ठीक है। तो फिर से हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।